हाई फ्रेंज स्वागत है आपको मेरी चैनल में तो आज हम भुट्टे की रेश्पी लेकर आएं फ्रेंज वीडियो थोड़ी हिल रही है तो थोड़ा एज़ेस्ट कर लेना और लाइट का भी प्रॉब्लम है तो लाइट भी एज़ेस्ट कर लेना आगे वीडियो में है इसलिए तो छट पे हम आ गए हैं और वीडियो हम बनाते हैं कोई भी जानता नहीं है बिल्कुल भी हमने किसी को बताया नहीं है इसलिए छुपके वीडियो बनाते हैं तो इस तरह से हम छट पे आ गए हैं तो इधर हमने एट लगा लिए और जी कुछ लकड़ी और कोई यह भी रख लिया है अब इसमें एड करेंगे कैमरा को बंद करना पड़ता है इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम आती है तो आग हमने जला दी है तो अब हम इसका जो मसाला बनाते हैं ठेले वाले बस वो बना लेंगे तो हरी मिर्च नमक और जीरा बस इन सवी को पीछ लेंगे प्तर पीषते हैं मिक्सी में नहीं पीषते हैं तो आज हम प्तर पर ही हैं मशाला बनाने को रख देंगे और जो पंखा है आपके पास टेविल फैन है तो बहुत ही अच्छा नहीं है तो हाथ वाला पंखा इस तरह से चला सकते हैं बस वो इसी तरह से बुनते हैं हाथ वाले पंखे से और या तो फिर कुछ भी करके हवा करके इस तरह से बुनते हैं तो फ्रेंस हमने टेल फैन लगा दिया था इसलिए हमें हवा करने की जरूरत नहीं पड़े ही फंकाँ से तो इस तरह से पलटते जाएंगे और सारे बुटे हम इसी तरह से सेख लेंगे बहुत ही टेश्टी लगते हैं बिलुकुल ठेले वाले की तरह स्वाद आता है तो ये सभी बुटे बुनके तयार है तो नाइट भी होने लगी है तो ये राद हो गई है तो नीचे आ गई है हम किचिन में तो इस तरह से एक बुटा लेंगे और इसे साफ कर लेंगे जितने भी इसमें राख लगी है वो हटा देंगे और ये नीव लिया है इसके बीज निकाल देंगे और चटनी में इस तरह से लगाएंगे और भुटे में सभी चटनी लगा के तयार कर देंगे तो भुटा बिलुकुल भी यह नहीं लगता है कि आपने घर पे बुना है इसे बहुत ही टेस्टी बुनता है एक वार इस तरह से ट्राय जरू करिएगा तो इस तरह से वो ठेले वाले देते हैं इस तरह से पते में जो पते का पता होता है वस उसी में इस तरह से देते हैं तो यह देखिए फैंस वीडिय प्लीज लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तब मिलते रहेंगे ऐसी नही रेस्पी के साथ तब तकी लिए